नमस्कार दोस्तों स्वागा थे आप से फिक अपनेटोफ चनल तैरे जीकेप और दोस्तों इस वीडियो में ESIC Pharmacist एक्जाम के लिए प्रिप्रेशन करेंगे इसमें Top 25 Important MCQ को पढ़ेंगे जो की आपके एक्जाम के लिए बहुत ज़्यदा हैलफुल रहेंगे इस वीडियो में मैंने Previous Question प्लस New Question को भी इंक्लूट किया है अगर आप लोग इन Question को अच्छे से पढ़ लेते हो तो एक्जाम इजली क्वालिफाई कर लोगे तो चली स्टार्ट करते हैं तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं First Question है Myocardium is special muscle tissue found only in the यानि कि Myocardium कौन से आरगन में पाई जाएगी ठीक है इसमें कहरा है कि Myocardium कौन से आरगन में पाई जाएगी Option दिया गया है Heart, Brain, Stomach, Lungs सही answer है Option A क्या हो जाएगा Heart हो जाएगा ठीक है याद रिखेगा और दोस्तों आज ये Part 3 कर रहे हम लोग ठीक है इससे पहले मैंने Part 1, Part 2 वीडियो अपलोड कर दिया है अगर अभी तको वीडियो नहीं देखे है तो डिस्केशन बाक्स में आपको लिंक मिल जाएगा आप लोग वहाँ से जाकर देख लेना तो चलिए आगे बढ़ते हैं Question No.2 कर लेते हैं The powerhouse of the cell is Powerhouse किसको बोलते हैं ठीक है Option क्या दिया गया है Mitochondria, Nucleus, Golgi Bodies Option D, Ribosomes सही अंसर हो जाएगा Option A, Mitochondria Mitochondria को Powerhouse of the cell बोलते हैं याद रिखेगा Very very important question है एक्जाम में बहुत दर पूछा गया है तो अच्छे से आपको याद रखना है चलिए आगे बढ़ते हैं Question number 3 कर लेते हैं EEG utilized to diagnose the diseases associated with the जो EEG होता है कौन से आरगन के लिए यूज़ किया जाता है जो EEG होता है ये कौन से आरगन के लिए यूज़ किया जाता है तो brain के लिए heart के लिए या kidney के लिए कि abdomen के लिए तो सही answer हो जाएगा option A brain ठीक है और एक इक जामे पूछा जाता है ECG ठीक है ये किस के लिए उप्यो किया जाता है तो ये किया जाता है आपके heart के लिए ठीक है जो ECG होता है ये heart के लिए किया जाता है याद रखना है ECG heart के लिए और EEG brain के लिए दोनों को आपको अच्छे से याद रखना है चलिए आगे बढ़ते हैं question number 4 के लेते हैं lecumal glands produce ठीक है जो lecumal glands होती है वो क्या produce करती है तो sweet, tear, wax, sebum सही answer हो जाएगा option B ठीक है जो lecumal glands होती है ये tear को produce करती है ठीक है tear मतलब आशू होता है याद रखेगा चलिए आगे बढ़ते हैं question number 5 कर लेते हैं the hormone involved in the segregation and regulation of milk option दियागे है FSH, TSH, thyrexine, prolactin सही answer है option D क्या हो जाएगा prolactin अगला question करते हैं और दोस्तो वीडियो पसंदार आओ तो वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा और अपने सभी दोस्तों को share कर दीजेगा क्योंकि वीडियो बनाने बहुँ ज़्यदा महनत लगती है ठीक है तो वीडियो को आप लोग लाइक जरूर कीजेगा और कोई भी क्यूरी हो तो आप लोग comment box में कमेंट जरूर कर सकते हैं कोई भी डाउट हो तो आप लोग comment box में comment कर सकते हैं ठीक है question number six कर लेते हैं chloroquine is a chloroquine क्या है सही answer है option b क्या होजाएगा 4 amino qunilon ठीक है याद रखेगा important question है question number seven कर लेते हैं the diagnostic agent used for the option दियागा है p32 option b p60 option c i 131 option d दियागे fe 69 सही answer हो जाएगा option c क्या हो जाएगा i 131 यानि कि iodine 131 ठीक है याद रखेगा question अब 8 कर लेते हैं the anti-fungal drugs floconazole belongs to the class of जो फ्लुकना जूल होती है वो कौन सी class की drug होती है इसमें कार रहा है जो फ्लुकना जूल होती है वो कौन सी class की drug होती है option दियागे है azoles pyridine option c दियागे है pyrimidines option d acridines सही answer हो जाएगा option a azoles याद रखेगा very very modern question है इक ज्या में बहुत ज़र पूछा गया है तो आपको अच्छे से याद रखना है मैं जितना question करा रहा हूँ सभी उसमें मिल जाएगा आपको ठीक है तो वहां से आप लोग इजली पढ़ सकते हो अभी तक हम लोग part 2 वीडियो पढ़ लिये थे आज हम लोग part 3 पढ़ रहे हैं clear चली आगे बढ़ते हैं question number 9 करते है question number 9 है आइन एनलजेसिक containing पैरामीनो फिनोल ग्रूप इज आपसन दियागा एस्परियन पैरसीटमाल आइब्रूफएन आपसन डी इंडो मेथासीन सही आंसर है option B क्या हो जाएगा पैरसीटमाल याद रिखेगा जो पैरसीटमाल होती है यह बुखार उखर में दी जाती है clear यह एनलजेसिक दवा होती है जो पैरसीटमाल होती है एनलजेसिक दवा होती है अच्छे सबको याद रिखना है चली आगे बढ़ते हैं question number 10 कर लेते हैं क्या है क्या है सिप्रोफ्लक्ससीन तो क्यूनिलों ड्रग ऑप्सिन भी दियागे है क्यूनी क्यूदाइन ड्रग ऑप्सिन दियागे है क्यूनिलों ड्रग ऑप्सिन डी आइसो क्यूनो आइसो क्यूनिलियन ड्रग तो सिप्रोफ्लक्ससीन कौन सी ड्रग है ऑप्सिन हो जा कर आफ़ेसन 2D कि अगार अजो का अर्जुन आशार फोटिया साहिए आन्सर हो जायगा क्या हो जाएगा आसऔ 26 mistIos 3D कि अजुआ कि टीटा में थोड़ा स्टेयलिंग इसमें अठप डांग रहता है तो आपको अच्छे से ध्यान देना है, ठीक है, चलिए, आगे बढ़ते हैं, question number 12, ट्रोपेन एल्कॉलाइट स्कैन भी एडेंटिफाइड बाई, option दियागे, बाईरुट टेस्ट, मिलन्स टेस्ट, थेलोक्यून टेस्ट, विटाली टेस्ट, सही answer हो जाएगा, option D, क्या हो जाएगा, व सही answer हो जाएगा, option D, क्या हो जाएगा, option D में क्या दियागे, question number 14 कर लेते हैं, करकुमिनोट्स, आर प्रजेंट इन, सही answer हो जाएगा, option C, टर्मरीक, clear है, अगला question देख लेते हैं, question number 15 कर लेते हैं, oxygen is transported to every cell of the human body of, option दियागे, red blood cell, hormones, white blood cell, blood platelet, सही answer है, option A, क्या हो जाएगा, red blood cell, यानि कि RBC, ठीक है, याद रखना आपको, RBC का full farm भी आपको याद रखना है, क्योंकि एक्जाम में, RBC, WBC का भी full farm पूछ लिया जाता है, ठीक है, तो RBC का full farm होता है, red blood cell, ठीक है, और अगर आपसे एक्जाम में ये पूछ ले, कि RBC का G1 काल, क याद रखिएगा, चलिए, अगला question देखते है, question number, system के लेते है, AC node of mammalian heart is non-age, option दियागा, time controller, paste maker, beta regulator, option D दियागा, R2 regulator, सही answer है, option B, क्या हो जाएगा, paste maker, clear है, अगला question देखते है, question number, 17 कर लेते है, which of the following is not a bone in the legs of the human body, सही answer है, option A, क्या हो जाएगा, radius, ठीक है, याद रखिएगा, चलिए, आगे बढ़ते है, question number 18 कर लेते है, pancreas, secrets hormone, which help in you, सही answer है, option D, क्या हो जाएगा, keeping sugar balance in body, next question करते है, next question है, question number 19, which of the following components of blood protects human beings from infection, blood platelets, plasma, hemoglobin, white blood cells, सही answer हो जाएगा, option D, क्या हो जाएगा, white blood cells, यानि कि WVC, ठीक है, याद रखिएगा, अगर इजामर्स यह पूछ ले, कि WVC का जो life होता है, कितना होता है, तो, 3 से 4 दिन, ठीक है, 3 से 4 दिन, WVC का life होता है, RBC का पूछ ले, तो, RBC का पूछे, तो, 1 सब 20 ठीक है, याद रखिएगा, चली, आगे बढ़ते हैं, question number, 20 कर लेते हैं, which of the following glands control the development of sex organs in humans, सही answer है, option B, क्या हो जाएगा, pituitary, question number 21 कर लेते हैं, the blood pressure is the pressure of blood in, सही answer हो जाएगा, option D, क्या हो जाएगा, arteries, ठीक है, याद रिखिएगा, अगला question देख लेते हैं, question number 22 कर लेते हैं, the gland which in relation to body size is largest at birth and then gradually shrinks after poverty, सही answer हो जाएगा, option A, क्या हो जाएगा, thymus, clear है, सही answer है, चलिए, question number 23 कर लेते हैं, which of the following is not a vestigial organ, सही answer है, diaphragm, क्या हो जाएगा, option C, सही हो जाएगा, diaphragm, ठीक है, अगला question देखते हैं, question number 24 कर लेते हैं, the hormone responsible for the secretion of milk in mother is, सही answer हो जाएगा, option D, क्या हो जाएगा, lectogenic hormone, clear है, अगला question करते हैं, question number 25 कर लेते हैं, the total number of bones in human skull is, इसमें पुछा गया है, कि human में, जो skull होता है, यानि कि खोपड़ी, उसमें कितनी हडिया होती हैं, ठीक है, मानों सरीर में, खोपड़ी में कितनी हडिया पाये जाती हैं, 12, 30, 8, 22, सही answer है, option D, 22, ठीक है, very very important question है, याद रखना आपको ये ग्यान बहुत बार पूछा जाता है, तो दोस्तो, इसमें हम लोग ने, top 25, important MCQ को पढ़ लिये हैं, और ये question बहुत ज़्यदा महतपूर हैं, तो आप लोग इन सभी question को अच्छे से त्यार कर लेना, आप लोग एक notes बनाते चलिएगा, उसमें आप लोग सभी question को अच्छे से note कर लीजिएगा, और अच्छे से आपको revision करते रहना है, ठीक है, इसमें आपका जो paper होगा, total 150 नमर को होगा, ठीक है, 100 question रहेंगे, ठीक है, कितना question रहेगा, 100 question आपका रहेगा, 150 marks का, clear, तो आपको अच्छे से त्यारी करना है, तो दोस्तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेश वीडियो में, तब तक के लिए, thank you,